नमस्कार साथियों, नगरपालिका अधिनियम 2009 EO RO बैच अंक भार 40 का। आ, इससे पहले अपन धारा 215 तक कर चुके हैं। 215 से आगे 216 से 220 देखें क्या है इसमें। इससे पहले अपन ने पिछली दो लगातार अब वीडियो डाल रहा हूं मैं और कोशिश करूंगा कि ये वीडियो मैं लगातार डालूं ताकि समय पर ये काम अपना पूरा हो जाए। अगर ध्यान दिया होगा आपने, अगर पढ़ा है तो 200 200 से लेकर के 215 तक जो धाराएं की है अपन ने उसे देखा होगा तो ज़्यादातर धाराएं ड्रेनेज सिस्टम से संबंधित हैं, नालियों से संबंधित है। नालियों का निर्माण है, नालियों का रास्ता बदलना है, नालियों को कवर करना है, नालियों का बनाना है, लगभग सारा का सारा ड्रेनेज सिस्टम से संबंधित है। तो थोड़ा अपने दिमाग में ये चीज़ रखें कि नालियाँ, ड्रेनेज सिस्टम, जल निकास और उसके संबंध में, नालियों के संबंध में नगर पालिका की जो शक्तियाँ हैं उनके बारे में है। अभी अभी तक ये उन्हीं के बारे में पढ़ा है अपन ने दो सौ दो सौ से लेकर 215 तक। और अब 216 में भी यही है। देखो, जल प्रणाल आदि ले जाने की शक्ति, जल प्रणाल मतलब नाली ले जाने की शक्ति, कहीं कहीं नाली कैसे ले जाई जानी है उससे संबंधित शक्ति होगी। देखते हैं इसमें क्या है। यानी धारा 216, धारा 216 जल प्रणाल ले जाने की शक्ति। सीधा सा प्रश्न आ सकता है कि कौन से अध्याय में नगरपालिका अधिनियम 2009 के कौन से अध्याय में जल प्रणाल का उल्लेख है? तो अध्याय कौन सा? बारहवां अध्याय। अनुच्छेद सॉरी धारा पूछ ले तो 216। क्या कहते देखो, राज्य सरकार के जल प्रदाय विभाग यानी जल प्रदाय विभाग यानी जल विभाग और नगरपालिका को जल प्रदाय करने के लिए जल प्रदाय संबंधी कार्यों का निर्माण तथा रख रखाव करने का कर्तव्य निहित होगा। राज्य सरकार के जल प्रदाय विभाग और नगरपालिका को, नगरपालिका को क्या करना है? जल प्रदाय करने के लिए जल प्रदाय संबंधी कार्य यानी जल प्रदान करने, पेयजल से संबंधित काम किया जा रहा है। किससे संबंधित काम किया जा रहा है? पेयजल से संबंधित कार्य की बात की जा रही है कि पेयजल से संबंधित कार्य करना है, वो इसमें 216 में है। 217 में क्या है? व्यावसायिक बहिस्राव के संबंध में विशिष्ट उपबंध। व्यावसायिक मतलब कॉमर्शियल, ऐसा कोई कॉमर्शियल बिल्डिंग है, कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स है या कॉमर्शियल मार्केट है, कोई भी कॉमर्शियल हो और वहां से जो बहिस्राव है, वहां से कुछ जो भी निकला जा रहा है, जो भी वहां से गंदगी वगैरह निकल रही है या किसी प्रकार का पानी वगैरह नल नल, जो घर का उस, उस कॉम्प्लेक्स का जो पानी है, जो वेस्टेज है, अवशिष्ट है, अवशिष्ट है, सॉरी वेस्टेज नहीं, अवशिष्ट है, उनका संबंध में ये उपबंध है। यानी बहिस्राव, बहिस्राव का मतलब बाहर भेजने वाला, बाहर निकलने वाला। व्यावसायिक परिसर का अधिभोगी, यानी उस व्यावसायिक परिसर को, परिसर का उपभोग करने वाला। अधिभोगी का मतलब है उस परिसर, व्यावसायिक परिसर का उपभोग करने वाला नगर पालिका के अनुमोदन से, मतलब नगर पालिका की अनुमति से नगर पालिका की नाली में व्यावसायिक बहिस्राव कर सकता है। सीधी सी बात है। अब इसमें कौन सी बात है कि कौन सी कोई कोई बड़ा फैक्ट, बहुत बड़ा कोई पेचीदा मैटर नहीं है इसमें। सीधी सी बात है, मान लो मेरा कोई थिएटर है या मान लो मेरी कोई होटल है। अब होटल में जितने भी बाथरूम हैं, शौचालय हैं, लेटरिन हैं, वो जो भी बने हुए हैं, प्रसाधन रूम है, उनका जो जो भी कचरा मल वगैरह, जो भी कचरा वगैरह, कचरा वाला पानी वाला, जो कचरा पानी गंदा पानी है, वो कहाँ जाएगा कि वो नगर पालिका की किसी नाली में जाएगा, तो वहीं जाएगा और कहाँ जाएगा, मैं कहाँ इकट्ठा करूंगा। लेकिन उसके लिए वो नगर पालिका की नाली में जोड़ने के लिए उसको अनुमोदन अनुमोदन लेना होगा, नगर पालिका से अनुमति लेनी होगी कि मेरे होटल का ये इस प्रकार का कचरा है, वो आ, उस नगर पालिका की नाली में छोड़ रहे हैं हम। कौन से में? 217 में। 216 में क्या था? 216 में क्या था? देखो, प्रणाल ले जाने यानी पानी पीने पीने वाला पानी ले जाने के संबंध में है, पानी उपलब्ध करवाना। 218 व्यावसायिक बहिस्राव के जल निकास से संबंधित विशेष उपबंध। व्यावसायिक व्यावसायिक बहिस्राव के जल निकास के संबंधित उपबंध 218, 218। 216 में क्या था? 216 में था जल प्रणाली। 217 में क्या था? व्यावसायिक बहिस्राव के लिए विशेष उपबंध, यानी कोई कॉमर्शियल परिसर है, वहां से किसी प्रकार का बहिस्राव हो रहा है तो वो जो गंदा पानी वगैरह है उस कॉमर्शियल बिल्डिंग का, चाहे होटल है, चाहे कोई थिएटर है या कोई कॉम्प्लेक्स है, कोई मार्केट है, तो उसका पानी है वो नगर पालिका की नाली में जाएगा, लेकिन उसके लिए 217 के अनुसार उसको अनुमोदन लेना होगा, नगर पालिका का, नगर पालिका का अनुमोदन लेना होगा, तभी 217 के अनुसार वो उसमें जोड़ सकता है और 217 के अनुसार नगर पालिका उसका अनुमोदन करेगी, तभी उसको उसमें जोड़ा जाएगा, वरना नहीं जोड़ा जाएगा। लेकिन नगर पालिका अनुमति देगी, क्यों? सिंपल से अनुमति दे देगी ही, वरना वो पानी कहाँ से कहाँ जाएगा।
अब इस अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों, यानी कौन सा अधिनियम, 2009 के इस अधिनियम के अधीन बनाए गए नियमों, उपविधियों या किसी रूढ़ी, प्रथा, करार में किसी बात के होते हुए भी जहां मुख्य नगरपालिका अधिकारी की राय में कोई भी व्यावसायिक परिसर प्रभावी जल निकास की व्यवस्था किए बिना, यानी आ, ये क्या कह रहा है, इस अधिनियम के विधियों उपविधियों के होते हुए भी या किसी रूढ़ी या प्रथा या कोई समझौता हो रखा है कि बात के होते हुए भी, ये सारी बातें हैं कि भाई ये हमारे यहाँ रूढ़ी है, अभी आगे आएगा इसका, कोई रूढ़ी है, कोई प्रथा है, हमारे ये जल निकास के संबंधित में ऐसा ही बहिस्राव है ना, जल निकास का बहिस्राव है, उसके संबंध में हमारा ये पर ये कोई समझौता हो रखा है, कोई रूढ़ी है, कोई प्रथा है, है इन बातों के होते हुए भी अगर मुख्य नगरपालिका के अधिकारी की राय में राय में कोई व्यक्ति या कोई व्यावसायिक परिसर प्रभावी जल निकास की व्यवस्था किए बिना व्यवस्था किए बिना या उसकी नालियों को नगरपालिका की सामान्य जल निकास प्रणाली में मिलाया मिलाया नहीं गया है या बहिस्राव शुद्धता का नहीं है, तो नगरपालिका अधिकारी लिखित नोटिस द्वारा स्वामी या अधिभोगी से अपेक्षा कर सकेगा कि, अब की में आगे क्या क्या हो सकता है, आई बात समझ में? ये कह रहे हैं, देखो वापस देखो, ये क्या कह रहे हैं <clears throat> 18 में क्या कह रहे हैं कि कोई कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स है, <clears throat> उसका जो कॉमर्शियल बहिस्राव है वो जल निकास प्रणाली में होगा, जल निकास होगा उसका होगा। तो अब मुख्य नगरपालिका अधिकारी ये आशा रखता है कि आप अपने जो कॉमर्शियल कॉम्प्लेक्स हैं, परिसर हैं, उसमें एक बिल्कुल प्रभावी, व्यवस्थित, एकदम वेल मेंटेन, बिल्कुल उपकरण वगैरह फिट किए हुए होने चाहिए और वहां से एक अच्छी तरीके से तीव्र ढाल वाला, यानी पानी भरा हुआ नहीं होना चाहिए। क्या कह रहे हैं? प्रभावी जल प्रणाली। प्रभावी का मतलब ऐसी जल प्रणाली जिससे आसपास के रहने वाले लोगों को, वहां से जाने वाले लोगों को, आने जाने वाले लोगों को किसी प्रकार की आने जाने में बाधा उत्पन्न न हो और न ही उनके स्वास्थ्य के लिए खतरनाक हो। यानी इस प्रकार न हो कि पानी कटा हो रहा है, धीरे धीरे जा रहा है, मच्छर उत्पन्न हो रहे हैं, डेंगू के मच्छर उत्पन्न हो रहा है, मलेरिया हो रहा है, तो ऐसी व्यवस्था नहीं होनी चाहिए। व्यवस्था किए बिना, यानी अच्छी जल निकास प्रणाली की व्यवस्था किए बिना या उसकी नालियों को नगर पालिका की जो जल, सामान्य जल निकास नालियां हैं उनको मिलाए बिना, यानी कोई कॉम्प्लेक्स है, कोई कॉम्प्लेक्स है और उसमें पानी निकाल के यहीं छोड़ दिया और नगर पालिका की नाली यहाँ है, मिलाए बिना छोड़ दिया, या बहिस्राव शुद्ध नहीं है, यदि उसने मिला तो लिया लेकिन उसकी जो उसकी होटल है, होटल में सब्जियां वगैरह धो रहे हैं, बर्तन वगैरह धो रहे हैं, बर्तनों का जो जो जूठन वगैरह है तो उसको शुद्ध किए बिना, यूं नहीं है कि पूरा का पूरा कचरा है, वो जूठन वगैरह है, जो भी है वो सारा का सारा नाली में आ रहा है, वो नाली में नहीं आना चाहिए, उसको पानी पानी आना चाहिए। केवल जो भी है, चाहे वो कैसा भी पानी है, जैसे कैसा भी पानी है वो वो पानी आना चाहिए, न कि सब्जियों की कतरन वगैरह है, उसकी जो वेस्टेज है वो आना चाहिए। तो अगर वो शुद्ध बहिस्राव शुद्धता का नहीं है तो भी नगर पालिका अधिकारी लिखित नोटिस द्वारा नगर स्वामी या अधिभोगी से ये आशा कर सकता है कि व्यावसायिक बहिस्राव नोटिस में बताई गई रीति से अन्यथा बहिस्राव का निस्तारण रोक दे। कि बताई व्यावसायिक बताई गई बहिस्राव नोटिस में बताई गई रीति से करें, यानी तरीका बताया गया है, उस नोटिस में बताया गया है कि आपको जो आपकी होटल का बहिस्राव हो रहा है, होटल से जो गंदा पानी निकल रहा है, जो जूठन का कचरा वगैरह निकल रहा है, उसको आप जो भी नोटिस में लिखा होगा कि आप उसको अलग करो, हैं, जो सूखा कचरा है उसको अलग करो, गीला कचरा है उसको अलग करो, और जो भी जो जैविक अपशिष्ट है उसको अलग करो, यानी कुछ भी जो कचरा है उसको अलग करो और फिर पानी पानी ही आपको नाली में प्रवाहित करना है। ऐसा कुछ वो उस नोटिस में लिखा होगा। वो अगर नहीं कर रहे हो, अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं तो वो पानी आप उस नाली में नहीं गिरा सकते, नहीं गिरा सकते। ये कह सकता है एक और क्या कह सकता है कि नगर पालिका की नाली में बहिस्राव के निस्सारण से पूर्व, निस्सारण का मतलब छोड़ने से पूर्व, उसका शोधन करें। ये भी मैंने बताया बताया ना मैंने कि साफ सुथरा करें, कचरा कचरा सहित उसमें न डालें, उसका शोधन करें और नोटिस में निर्दिष्ट किए गए यंत्र उपकरण स्थापित करें, यंत्र उपकरण स्थापित करें ताकि कचरा, उस कचरा, वो कचरा है वो नाली में न जाए, उससे बदबू नहीं फैले, गंदगी नहीं फैले, कीचड़ ना हो, ठीक है, मच्छर नहीं होंगे उससे, और वो ना, नाली ब्लॉक भी नहीं होगी, नाली ब्लॉक भी नहीं होगी। तो इस प्रकार के उपकरण स्थापित करें, साफ सुथरा करें उस पानी को, उसमें से कचरा हटाए, या नोटिस में निर्दिष्ट किए गए ढलान और निकास के साथ नाली का निर्माण निर्धारित करें। पता चला कि ये होटल है और होटल के इस साइड से नाली निकाली जा रही है और पता चला कि इधर है वो ढलान थोड़ी ऊंची है, तो यहाँ पर क्या हुआ, पानी इकट्ठा हो रहा है। नगर पालिका ने कहा कि नहीं, आपका ये जो नाली है उस नाली को इस साइड में लाओ और ये जो ढलान वाला हिस्सा है उस ढाल के सहारे करो। किसी शोधन यंत्र, विद्यमान नाली, उपकरण, संयंत्र, फिटिंग में संशोधन, मरम्मत और नवीनीकरण करें। यानी कोई जो सिस्टम बता लगा रखा है उस होटल वाले ने, होटल मालिक ने या अधिभोगी ने, जो मशीन वगैरह उपकरण वगैरह लगा रखा है उसका शोधन करने के लिए, अगर उसमें ख़राब है, सही काम नहीं कर रहा है, सही प्रॉपरली सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, पूर्ण रूप से शोधन नहीं कर रहे हैं, तो आप उसकी मरम्मत करें, उसकी मरम्मत करें। धारा 218 में, धारा 218 में है ये, समझ गए। 19 क्या कह रहा है, जल प्रणालों या नगरपालिका की नालियों पर बिना अनुज्ञा के भवन, रेल और प्राइवेट मार्गों का परिनिर्माण या संनिर्माण नहीं किया जा सकता। पता चला कि कोई नाला है और नाले के ऊपर किसी व्यक्ति ने कमरा बना दिया, नहीं कर सकते। पता चला कि नाली है और नाली के ऊपर ही शौचालय बना दिया, घर के आगे नाली चल रही है और घर का थोड़ा हिस्सा आपका बाहर आया हुआ है, थोड़े अंदर हैं, लेकिन आप थोड़ा सा बाहर चले गए और नाली के ऊपर ही सीधा शौचालय बना दिया, नहीं बना सकते आप, ऐसा नहीं कर सकते। नगर पालिका द्वारा निर्मित और रख रखाव की गई किसी भी नाली पर उसकी अनुमति के बिना कोई निर्माण नहीं होगा। लेकिन मकान बनाने की अनुमति नहीं देगा नगर पालिका। नाली के ऊपर बाथरूम, लेटरिन बाथरूम बनाने की अनुमति नहीं देगा। पुल है, कोई नाला है बड़ा, नाले के ऊपर कोई भी निर्माण कार्य की अनुमति नहीं देगा। किसी नाली या जल संक्रम पर नगर पालिका की अनुमति के बिना कोई ढांचा बनाया गया है या रेल या प्राइवेट मार्ग बनाया गया है तो नगर पालिका अधिकारी उस निर्माण को हटा सकेगा। मैंने कहा था नहीं, अनुमति नहीं देगी, और अगर बिना अनुमति के बनाया है तो उसको वहां से नगर पालिका हटा देगी। समझ गए। उपधारा दो के अधीन हटाए गए इस निर्माण कार्य पर होने वाला खर्चा, अब सीधी सी बात है, खर्चा कौन देगा? नगर पालिका देगी? नहीं, वो व्यक्ति देगा। देखो उत, भुगतान उत्तरदायी व्यक्ति के द्वारा किया जाएगा, क्योंकि भाई बनाया तूने है, तू नहीं हटवा, तू ही हटवाया, हटवाने का खर्चा देगा, या तो खुद हटवा हटा दे, वरना नगर पालिका अगर हटाएगा, जेसीबी मंगाएगा तो जेसीबी का जितना चार्ज लगेगा वो उस चार्ज का भुगतान करना पड़ेगा। उस मलबे को वहां से हटाया जाएगा और वो मलबा पूरा का पूरा नगर पालिका उठा कर ले जाएगी उसको, ना कि उस मालिक को देगी। धारा 220 कतिपय मामलों में रेल प्रशासन को सूचित करना, यानी कुछ मामलों में पर्टिकुलर, कतिपय का मतलब पर्टिकुलर, कुछ मामलों में नगर रेल प्रशासन को सूचित करना। यदि मुख्य नगर पालिका अधिकारी किसी रेल लाइन के आर पार कोई पाइपलाइन या नाली रखना या ले जाना या जल निकास करना चाहता है तो वह रेल प्रशासन को सूचित करेगा।
यदि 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 मुख्य नगर पालिका अधिकारी किसी रेल लाइन, जैसे कोई रेल लाइन है, जैसे कोई रेल लाइन है और नगर पालिका उस रेल लाइन के पास, रेल लाइन के पास या उसके आर पार कोई नाली ले जाना चाहता है तो रेल रेल विभाग को, रेल प्रशासन को सूचित करेगा कि हम यहाँ से ये नाली ले जा रहे हैं। आगे समझ में धारा 16, 17, 18, 19 और ये 20, समझ गए। तो धारा 16, 17, 18, 19, 20 हम पिछले तीन क्लासों से चार क्लासों से केवल नालियों के बारे में बात कर रहे हैं। धारा एक सौ, सॉरी धारा 200 से लेकर के 220 तक अभी तक हम नालियों के बारे में बात कर रहे हैं। आ, ये मेरा ऐप है, इस ऐप पे बहुत सारे आपको अलग अलग कोर्स के टेस्ट पेपर, स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। और अभी जल्दी ही आ, जल्दी ही इस ऐप पर रीट के लिए पूरी टेस्ट सीरीज आ रही है, टॉपिक वाइज व्याख्या सहित टेस्ट सीरीज आ रही है। लेवल सेकंड केवल एसएसटी के लिए आ रही है, केवल एसएसटी यानी एसएसटी का जीके जीके वाला पार्ट और एसएसटी का पार्ट। बाकी नगर पालिका का पूरा मेरा कोर्स है यहाँ पर, आ, इसमें जो टेस्ट पेपर हैं, टेस्ट पेपर अपलोड हो रखे हैं, इसके ऊपर धीरे धीरे हो रहे हैं तैयार। अभी शायद बीस एक टेस्ट पेपर अपलोड हो चुके हैं इस पर। और इसके अलावा इस पर स्टडी मटेरियल भी हैं, नोट्स हैं, पीडीएफ पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएंगे आपको, कंप्यूटराइज नोट्स हैं वो मिल जाएंगे। तो और ज़्यादा चार्ज भी नहीं है, मात्र दो सौ पचास रुपये। और कंप्लीट सेक्शन है उसमें, बिल्कुल व्यापक रूप से व्याख्या सहित अच्छे से समझा रखा है, सरल भाषा में है, न कि हूबहू भाषा में है। वैसे तो भाषा तो लगभग वही आएगी जो अधिनियम की है, लेकिन <clears throat> उसका जहाँ जहाँ जरूरत पड़ी है वहाँ मैंने उसका सरलीकरण किया है।